इस वीडियो में हम वेक्टर्स, जिन्हें हिंदी में सदिश राशि कहते हैं, एवं स्केलर, जिन्हें असदिश राशि कहते हैं, के बेसिक्स के बारे में जानेंगे। वेक्टर्स यानी सदिश राशि के बगैर फिजिक्स को सॉल्व करना लगभग नामुमकिन होता है। सबसे पहले हम असदिश राशि को समझते हैं, यानी स्केलर्स को। उन सभी चीज़ों को जिनको किसी एक न्यूमेरिकल वैल्यू यानी किसी संख्या से डोनेट करते हैं, उन्हें स्केलर क्वांटिटी या असदिश राशि कहते हैं। उदाहरण के लिए मास यानी द्रव्यमान। जब भी हम द्रव्यमान की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि यह पाँच किलो है, छः किलो है, सात किलो है आदि। यानी हम द्रव्यमान या मास को किसी नंबर से डोनेट करते हैं। और जब कई सारे द्रव्यमान को जोड़ना हो तो हम सिंपल ही ऐड कर लेते हैं, जैसे एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच यानी पंद्रह। यानी स्केलर्स को जब भी जोड़ना हो तो उन्हें सिंपल ही ऐड कर लिया जाता है। वहीं कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें द्रव्यमान के साथ दिशा भी होती है, वही चीज़ें वेक्टर क्वांटिटी यानी सदिश राशि कहते हैं। जैसे कि वेलोसिटी यानी वेग। वेलोसिटी को हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें पाँच वेग की मैग्नीट्यूड है यानी कितनी गति से जा रहा है, और एरो यह दर्शाता है कि इसकी कोई दिशा है यानी किसी दिशा में जा रही है। जैसे इन दोनों कारों को देखिए, इनकी वेलोसिटी यानी वेग डिफरेंट है और साथ ही यह अलग-अलग दिशा में भी जा रही है। इसी तरह फोर्स यानी बल भी वेक्टर क्वांटिटी होती है, यानी उसका मैग्नीट्यूड होता है कि कितना बल लग रहा है और साथ ही उसमें दिशा होती है। पाँच न्यूटन में पाँच दर्शाता है कि कितना यूनिट बल लग रहा है और एरो दर्शाता है कि इसके साथ कोई दिशा जुड़ी हुई है। जब हम इनको रिप्रेजेंट करते हैं तो हमेशा दिशा को एक्स वाई एक्सिस में रिप्रेजेंट करते हैं। जैसा कि हमने देखा था, स्केलर क्वांटिटी को ऐड करना का तरीका बहुत सिंपल होता है क्योंकि इनके साथ कोई दिशा नहीं होती, उन्हें सिंपल ही ऐड कर दिया जाता है। जैसे कि वजन स्केलर है इसलिए इसे सिंपल ही ऐड कर सकते हैं, चार प्लस पाँच यानी नौ किलो आएगा। पर अगर किसी बॉक्स में पाँच यूनिट बल किसी एक दिशा में और दो, दो यूनिट बल किसी और दिशा में लग रहा हो तो क्या हम इसको हम सिंपली ऐड कर सकते हैं, यानी पाँच प्लस दो बराबर सात यूनिट बल लग रहा है, ये कह सकते हैं? नहीं, क्योंकि बल वेक्टर क्वांटिटी है, इनको हम कभी भी सीधे तरीके से ऐड नहीं कर सकते।
अब हम सीखेंगे कि वेक्टर क्वांटिटी को ऐड या सब्ट्रैक्ट कैसे किया जाता है। कोई वेक्टर ए है जो एक्स दिशा से थीटा डिग्री पर है तो इसे हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। वेक्टर के स्टार्टिंग को ए और एंड पॉइंट को बी से रिप्रेजेंट करेंगे। जब भी वेक्टर किसी थीटा डिग्री पर हो तो उसको एक्स और वाई कंपोनेंट में बांट दिया जाता है और इसके एक्स और वाई कंपोनेंट की वैल्यू को निकालते हैं। आप इस डायग्राम से देख रहे हैं कि एक्स क्या है और वाई क्या है। जैसे कि ए वेक्टर में हमें सिर्फ ए वेक्टर की मैग्नीट्यूड या वैल्यू यानी ए बी पता है तथा वेक्टर कितने एंगल पर है वो पता है। तो आपको पता है कॉस थीटा बराबर बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज यानी आधार बटे कर्ण। तो इसमें बेस एक्स है तो कॉस थीटा बराबर होगा एक्स बटे ए बी यानी एक्स बराबर ए बी कॉस थीटा। इसी तरह साइन थीटा बराबर परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है यानी लंब बटे कर्ण होता है और इसमें लंब वाई है तो साइन थीटा बराबर वाई बटे ए बी यानी वाई बराबर होगा ए बी साइन थीटा। आसान भाषा में जब भी कोई वेक्टर x से थीटा डिग्री पर हो तो जिस एक्स जिस एक्सिस के साथ थीटा लगा होता है उसके साथ कॉस थीटा लग जाता है और जिसके साथ थीटा नहीं लगा होता उसके साथ साइन थीटा लग जाता है। अब बात करते हैं वेक्टर को कैसे जोड़ा जाता है। वेक्टर को जोड़ने के लिए एक रूल होता है जिसे कहते हैं ट्रायंगल रूल। जैसे इसमें ए और बी दो वेक्टर्स हैं जिन्हें ऐड करना है। A vector plus B vector होगा। ए के एंड में बी की टेल को जोड़ दिया जाता है तो रिजल्टेंट वेक्टर होता है ए प्लस बी। इसे एक और तरह से भी ऐड कर सकते हैं। ए और बी दोनों के टेल्स को एक साथ जोड़ देते हैं तो रिजल्टेंट कहीं इन दोनों के बीच में आएगा। अगर हमें पता करना हो कि रिजल्टेंट वेक्टर कितने डिग्री बनाएगा एक्स एक्सिस से और निकालना हो कि उसका मैग्नीट्यूड क्या है तो इसे हम A B E D diagram को रिप्रेजेंट करते हैं ताकि इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगाई जा सके। तो ए डी स्क्वायर बराबर A B plus B E का स्क्वायर प्लस डी ई स्क्वायर। इसमें ए बी तो ए वेक्टर है जिसका मान ए है और बी डी बी वेक्टर है जिसका मान बी है। हमें आपको पहले भी बताया था कि किसी वेक्टर को एक्स और वाई में कैसे बांटना है, आप इस चित्र से भी देख सकते हैं। इसी से बी डी को एक्स और वाई में हम बांट बांटेंगे तो बी ई होगा बी कॉस थीटा और डी ई होगा बी साइन थीटा, यानी ए डी स्क्वायर निकल कर आएगा A B plus B cos theta का square plus B sine theta का स्क्वायर, यानी A square plus B square plus two A B cos theta.
तो ए डी आएगा under root A square plus B square two A B cos theta. तो रिजल्टेंट वेक्टर हमने देखा कि दोनों वेक्टर के square plus two A B cos theta होगा और थीटा इन दोनों वेक्टर के बीच का एंगल होगा। और बीटा डिग्री निकालेंगे तो टेन बीटा बराबर डी ई बटे ए ई यानी बी साइन थीटा बटे A plus B cos theta. अब एक एग्जाम्पल करते हैं। Two vectors having equal magnitude A make an angle 60 degree with each other. Find the magnitude and direction of resultant. दो वेक्टर यानी सदिश राशि जिनका परिमाण यानी मैग्नीट्यूड बराबर ए है और वो एक दूसरे से 60 डिग्री कोण बनाते हैं। अब ज्ञात कीजिए कि रिजल्टेंट वेक्टर का परिमाण और उसकी दिशा क्या होगी। रिजल्टेंट वेक्टर को निकालने के लिए दोनों वेक्टर के टेल को जोड़ देंगे। पहले हमने देखा था कि रिजल्टेंट वेक्टर को कैसे निकाला था पाइथागोरस अप्लाई करके, जो कि निकल कर आया था रिजल्टेंट बराबर under root A square plus B square plus two A B cos theta. Question के अनुसार दोनों वेक्टर का मैग्नीट्यूड यानी परिमाण एक है यानी ए है, तो रिजल्टेंट बराबर होगा under root A square plus A square two A A cos theta, जो कि निकल कर आएगा two A square one plus cos theta का कंप्लीट अंडर रूट। क्वेश्चन में थीटा बराबर सिक्सटी डिग्री दिया गया है, इसे हम पुट करके इसको और भी सॉल्व कर लेंगे। अब क्वेश्चन के सेकंड पार्ट की बात करते हैं। इसमें रिजल्टेंट की दिशा पूछी जा रही है यानी एंगल बीटा की बात हो रही है, और वो हमने निकाला था टेन बीटा बराबर बी साइन थीटा बटे A plus B cos theta, और कंप्लीट सॉल्व करके वो निकल कर आएगा बीटा बराबर थर्टी डिग्री। अब बात करते हैं सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर्स की। अगर ऊपर वाले क्वेश्चन में ए माइनस बी वेक्टर निकालना होता तो कैसे निकालते, यह देखते हैं। सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर निकालना हो तो पहले की तरह ही रूल लगता है, बस माइनस बी वेक्टर में वेक्टर की दिशा रिवर्स हो जाती है। जैसे यह ए और बी वेक्टर है, B vector minus B vector की दिशा बी वेक्टर की रिवर्स हो गई, इसीलिए ए माइनस बी वेक्टर के रिजल्टेंट कुछ इस तरह से आएगा। याद रहे ए माइनस बी बराबर ए प्लस माइनस बी होता है। दूसरे तरीके से रिजल्टेंट निकालने का तरीका है कि ए वेक्टर और माइनस बी वेक्टर के टेल्स को जोड़ देते हैं, तो रिजल्टेंट कुछ बीच में आएगा।
जैसे हमने देखा था वेक्टर्स को ऐड करने में रिजल्टेंट कुछ इस प्रकार का होता है। रिजल्टेंट बराबर under root A square plus B square plus two A B cos theta, और थीटा ए और बी वेक्टर के बीच का एंगल है। इसी तरह ए माइनस बी वेक्टर के रिजल्टेंट वेक्टर भी होगा A square plus B square plus two A B cos theta का कंप्लीट अंडर रूट। इसमें भी थीटा ए और माइनस बी वेक्टर के बीच का एंगल होगा। और पिछले क्वेश्चन के हिसाब से थीटा बराबर 120 आएगा। थीटा की वैल्यू को पुट करके हम रिजल्टेंट निकाल लेंगे। दोस्तों वाई नॉट ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें, इसमें आपको बहुत सी बेहतरीन वीडियो और बहुत से अच्छे लेसन्स हर टॉपिक में मिलेंगे।